नमस्कार दोस्तों, Rajsingh Nursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आपसे भी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे दोस्तों। दोस्तों आज जो आपको जानकारी देने जा रहे हैं हम, बहुत ही अच्छी जानकारी और आपके बगीचे की शोभा बढ़ाने वाली है। और आप अगर हैंगिंग लगाने के शौकीन हैं तो आप आज हम हैंगिंग के पौधे की वीडियो बना रहे हैं। अगर आप टोकरी वगैरह या जो जो जग वगैरह चल रहे हैं ग्रिल में लगाते हैं, इनमें अगर आप पौधे लगाने हैं, लगाने चा, चाहते हो या आपने लगा रखे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी और आपके पौधों को हरा भरा रखेगी और सुंदर रखेगी और आपका पैसा भी बचाएगी, मेहनत भी बचाएगी और खाद का भी पैसा बचाएगी। इस वीडियो में जानकारी हम ऐसे पौधों की देंगे जो दोस्तों जिससे आपकी टोकरी के पौधे हरे भरे रहें और जग के पौधे हरे भरे रहें और आपका बगीचा और आपका घर हरा भरा रहे। इसमें आपको जानकारी बहुत शानदार मिलने वाली है दोस्तों। और ये देखिए मैं बताता हूँ, इसमें मैं छाया और धूप के दोनों प्रकार के पौधे थोड़े थोड़े मैंने उठा रखे हैं। सारी वेराइटी उठाऊंगा तो लंबी बन जाएगी वीडियो, तो मैं कुछ पौधों के बारे में जानकारी दूंगा, इसी से आप दूसरे पौधे के बारे में भी नॉलेज ले सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, पहले हम बताएंगे छाया के पौधे, कुछ ही मैंने उठाए हैं। अगर आपके घर में छाया है, धूप नहीं आती है, तो आप अपने घर में ये आठ दस प्रकार के जो पौधे मेरे पास रखे हैं ना, इनको लगा सकते हैं। और भी इसमें बहुत वैरायटी है, मगर मैंने ये आठ दस ही उठाए हैं। आपके अगर एक घंटा भी धूप नहीं आती है, हवा अच्छी आती है, तो ये पौधे वहाँ आपके बालकनी में, आपके ग्रिल पे आसानी से खिलते रहेंगे। ये देखिए, सबसे पहले स्नेक प्लांट उठाया मैंने छोटे वाला। अगर आपके घर में छाया ही छाया है पूरा दिन, तो ये पौधा आसानी से वहाँ चलेगा और आपके जग या टोकरी को फुल भर देगा। मिट्टी सूखे पानी देते रहिए, ज़्यादा खाद की जरूरत नहीं है। और एक पौधे से पचास पौधे बन जाएंगे और आपका गमला तीन चार महीने में दोस्तों भर के बहुत हरा भरा हो जाएगा। ये छाया के पौधे हैं। और दूसरे नंबर पर देखिए दोस्तों, ये पौधे वो हैं दोस्तों जो आप सभी इनके बारे में जानते हैं। हमें जानने से मतलब नहीं है, हमें पैसा भी बचाना है और अपने घर को हरा भरा भी रखना है। हमें दो काम करने हैं और मेहनत भी कम करनी है। क्योंकि ये देखिए दूसरे नंबर पर आ गए मनी प्लांट, सभी जानते हैं। अगर आप जग वगैरह में लगाते हैं या टोकरी वगैरह में लगाते हैं तो आप मनी प्लांट को भी आसानी से लगा सकते हैं।
या आपने देखा दोस्तों, हमारे, हमारी nursery में गोरैया बहुत है, हमने दीवारों में भी सुराख कर रखे हैं, सुबह सुबह ये देखिए घूमती है, और वो देखो कैसे बैठी है भी पेड़ ये आ गई, देखो देख रहे हो, ये दीवारों में हमने ना थोड़ी थोड़ी ईंटें निकाल रखी है, घोंसले बनाती हैं और ये बच्चे भी देती हैं। गोरैया हमारे यहाँ बची हुई नहीं है, तो दोस्तों दोस्तों गोरैया का बचाने का भी, चिड़िया को बचाने का भी आप कुछ जुगाड़ करिए। ये सबसे पहले हमारे छोटे छोटे बच्चे जो घर में पैदा होते हैं और जब वो चलना या खेलना शुरू करते हैं, सबसे पहले आंगन में इस चिड़िया को ही देखते थे, ये हमारी लुप्त हो गई है। तो दोस्तों गो, गोरैया और चिड़िया को बचाने का भी कुछ जुगाड़ करिए। ये देखिए दोस्तों कैसे दीवार में, पहले ऐसे घरों में छपरों में ऐसे ही बनाती थी, और ये दोस्तों बहुत शानदार पंछी है। प्लीज़ प्लीज़ इसको बचाने में मददगार बनिए, योगदान करिए। और ये देखिए ये मनी प्लांट भी लगा सकते हैं, और इसको आप सभी जानते हैं, ये धूप में नहीं जाएगा, ये छाया में आसानी से चल जाएगा, ज़्यादा पानी भी नहीं मांगता है, ज़्यादा खाद भी नहीं मांगता, और आपका जो जग या हैंगिंग है ना फूल भर देगा। और इसमें जब ये फूल से ऐसे लटकेंगे उसे तोड़ तोड़ के आप और भी पौधे बना सकते हैं। <coughs> ये देखिए दोस्तों, ये ब्रह्मी, ब्रह्मी मेरे पास दो प्रकार की रखी है। ये छोटे पत्ते की, ये छाया में बहुत शानदार चलेगी, छोटे छोटे फूल आएंगे सफ़ेद और बहुत ही अच्छी रहती है, जग भर देगी और आपका वो टोकरी को भी भर देगी। मिट्टी सूखे पानी देते रहिए, छः महीने में खाद डालिए, नमी में खूब भागती है। ये दूस, दूसरी ब्रह्मी ये है दोस्तों, देखिए अभी हमने नई लगाई है, इसलिए हमारी टोकरी हमारी ये भरी नहीं है, देखिए खूब खूब भर जाएगी। इसमें छोटे छोटे फूल आते हैं, इसका पत्ता बहुत शानदार बन जाता है, और जब ये फूल की तो इसमें ज़रूरत ही नहीं, जब इसका पत्ता भर जाता है तो वही फूल के बराबर सुंदर लगता है, और फूल भी आते हैं छोटे छोटे, ये भी आपको टोक, आपकी टोकरी और जग को बहुत तसल्ली से भर देगी। और ये देखिए आप इसको सभी जानते हैं, संगोनियम दो तीन प्रकार का होता है। आप संगोनियम टोकरी में लगाते हैं तो दोस्तों छोटी पत्ती का लगा करो, उसकी लुक अलग बनती है, ये छोटी पत्ती का है। संगोनियम बहुत शानदार चल जाता है और इससे भी आप तोड़ तोड़ के बहुत बना सकते हैं। और ये देखिए इसको बोलते हैं तो ये भी स्पाइडर है दोस्तों, इसको बोलते हैं चैन स्पाइडर। चैन की तरह ये गिरता है, जब इसमें से पत्ता निकलेगा, देखो ये निकल गया ना, ये देखो दूसरा पत्ता निकल गया, ये इसमें जड़ें बन गई, अब इसमें से और भागेगा वहाँ जड़े, ये ऐसे चैन की तरह लटकता जाएगा। ये भी दोस्तों छाया में बहुत शानदार बनता है। अगर धूप में लगाओगे चलेगा जरूर, मगर कामयाब नहीं होगा। <coughs> ये देखिए दोस्तों, आज दोस्तों हमारा थोड़ी खांसी है। ये बड़ेलिया, इसको बोलते हैं बड़ेलिया, ये छाया में आसानी से चल जाता है, येलो फूल देगा, सदाबहार पौधा है, जहां कोई और पौधा नहीं चलता आप इसको वहां रखिए तो खूब शानदार चलेगा, और आपकी टोकरिया जो को ऐसे भर देगा, येलो फूल आते हैं, परमानेंट पौधा है, ये भी आप लगाइए।
और ये देखिए, इसको आप सभी जानते हैं, इसमें दो तीन वैरायटी होती है। एक बिल्कुल पतले पत्ते का होता है और इसका थोड़ा पत्ता मोटा है उससे। इसको हम बोलते हैं जेबरीना पेंडुला। आप इसको लगाओगे ना, इसके पत्ते भी बहुत चमकते हैं और आपका जग या टोकरी आसानी से भर जाएगा। ये चल धूप में भी जाएगा, मगर धूप में इसके किनारे किनारे से पत्ते जल जाएंगे, अच्छा नहीं रहेगा। तो छाया में बहुत शानदार चलता है। इसकी भी टोकरी या जग लगाइए और आसानी से चलेगा। और जब आपने इसे नए पौधे बनाने हैं तो दोस्तों इसकी दो <laughs> दो कटिंग काट के लगा दिए, दो गांठ काटिए, एक गांठ दबाइए, वो आसानी से बन जाएगा। <coughs> ये देखिए दोस्तों, इसको पूरी नर्सरियों में कोयल बोलते हैं, कोयल के नाम से। इसका पत्ता ऊपर से अलग कलर का होता है और नीचे से अलग कलर का होता है, इसलिए नर्सरियों में कोयल बोलते हैं। आप इसको भी टोकरी में लगा सकते हैं या जग में लगा सकते हैं, खूब भर जाएगा, पानी कम मांगता है, खाद कम मांगता है। अगर आप इसको धूप में लगाओगे ना, ये जल जाएगा, चलेगा धूप में भी जल सा जाएगा और बहुत चमकता है, परमानेंट पौधा है, पानी कम डाले, खाद कम डाले, आसानी से चलता रहेगा। तो दोस्तों मैंने छाया के जो आठ दस पौधे आपको बताए हैं ना, <coughs> ये आप <coughs> ये आप छाया में लगा सकते हैं, आसानी से चलेंगे, कोई ज़्यादा केयर नहीं है। एक बार आपने लगा लिया इनको, दोबारा ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। ये ख़राब जब होते हैं, आप गीले में गीला करते रहते हैं, खाद ज़्यादा डालते हैं, इनको खाद की इतनी ज़रूरत नहीं होती। दोस्तों जब आप टोकरी में पौधा लगाते हैं ना, जब आप दोस्तों टोकरी में पौधा लगाते हैं तो सबसे पहले मिट्टी बढ़िया बनाना। टोकरी और जग की मिट्टी जो आप बनाते हैं ना, उसको भुरभुरी बनाना, हल्की मिट्टी बनाना, ठोस मिट्टी नहीं बनाना। जैसे कि पत्ती की खाद, या अगर आपके पास पत्ती की खाद नहीं है तो आप थोड़ा कोकोपीट वगैरह मिला के बढ़िया हल्की मिट्टी बना सकते हैं। वजनदार मिट्टी टोकरी और जग में कभी ना भरे, मिट्टी ऐसे भरे पानी डाले तो तुरंत बाहर निकल जाए। नरम नरम मिट्टी बनाए, उसमें ये पौधे आसानी से चलेंगे, क्योंकि उसमें हमें मिट्टी कम भरनी होती है। अगर आप वजनदार मिट्टी भरोगे तो सही नहीं रहेगा, चैन लगी होती है, चैन भी टूट सकती है और पौधा भी ग्रोथ नहीं करेगा। तो आप हैंगिंग या जग के पौधे की मिट्टी को बिल्कुल मुलायम बनाइए और <coughs> और आपके पौधे आसानी से चलते रहेंगे। अब देखिए दोस्तों, इधर मैंने क्या रखे हैं, <coughs> ये गर्मी के पौधे, इनको आप सभी जानते हैं। एक एक पौधा मैं वो रखता हूँ जो आम भाई बहन जिनके बारे में जानता है, जो टिकाऊ पौधे होते हैं। अगर ना टिकने वाले पौधे हम लगाएंगे, पैसा भी ज़्यादा लगता है, उनमें महंगे होते हैं और ज़्यादा चलते भी नहीं। ये आपके पौधे आपके बगीचे की, आपके घर की शोभा बढ़ाते रहेंगे और हरे भरे रहेंगे। और ये देखिए दोस्तों, अगर आपके घर में धूप है, एस्पाराग्रास, एस्पाराग्रास में दो वैरायटी होती है, वैरायटी बहुत होती है, वो टोकरी में नहीं लगेंगे। दो टोकरियों में लगने वाले एस्पाराग्रास दिखा रहा हूँ। इसको बोलते हैं देसी एस्पाराग्रास। ये थोड़ा ज़्यादा फैलता है, इसकी लंबी लंबी ऐसी शाखाएं निकलती हैं, देख रहे हो। और एक ये है एस्पाराग्रास, इसमें कांटे भी नहीं होते, इसमें थोड़े कांटे होते हैं। इसको एस्पाराग्रास पेंजरी बोलते हैं। ये टोकरी में बहुत सुंदर बनता है। इसकी आपको कटिंग भी करने की ज़रूरत नहीं, इसके पत्ते बहुत मुलायम होते हैं। इसमें अगर आप ऐसे हाथ मारोगे तो थोड़े कांटे कांटे लगेंगे। इसमें वाइट फूल आएगा छोटा छोटा, बहुत शानदार, और इसमें भी आएगा। और इसका जो वाइट फूल आगे लाल फल लगता है, छोटा फल बनेगा, उस फल के अंदर गांठ निकलेगी, उस बीज को आप लगा सकते हैं, उससे दूसरा एस्पाराग्रास बन जाएगा। ये कटिंग से नहीं लगता, ये बीज से बनता है। अगर आप एस्पाराग्रास का पौधा बना बनाना चाहते हैं तो बीज से बनता है, और किसी भी मौसम में उस बीज को डाल दो, उग जाएगा। तो स्पेंजरी एस्पाराग्रास, देसी एस्पाराग्रास आप अपने बगीचे में अगर धूप है तो वहाँ लगाइए, खूब हरा भरा रहेगा। ये देखिए दोस्तों, रबन ग्रास। रबन ग्रास कई प्रकार की होती है, मैंने ये ब्लैक वाली उठा रखी है, इसको लगाइए, ये आपकी टोकरी को भर देगा। अगर धूप है वहाँ धूप में भी चलेगी, और ये छाया में भी चलेगी, दोनों जगह चलेगी। ये भी लगा सकते हैं रबन ग्रास, आपकी टोकरी को भर देगी और आपकी घर की हरियाली को बढ़ाएगी। इसको आप सभी जानते हैं, कोई इसको लक्ष्मण बूटी बोलता है, कोई नौ बजिया बोलता है, कोई फोटो लाका बोलता है। ये आप घर में लगाइए। इसमें दो तीन प्रकार के होते हैं, एक बीज से बनता, बीज वाले का सीजन जा लिया है। <coughs> बीज वाला दो तीन महीने चलता है, मार्च से लेके मई तक। अब वो ख़राब हो गया हमारी nursery में। ये कुल्फा, ये फोटोलाका, ये भी दोनों लगाइए। <coughs> ये दोनों फूल के पौधे हैं। ये मार्च से लेके अक्टूबर नवंबर तक फूल खूब देंगे। मिट्टी सूखे पानी डालिए, और दिसंबर जनवरी में दोनों की ग्रोथ रुक जाती है। उस टाइम आप इनको पानी ना डालें, एक साइड में रखें कहीं भी, कभी कभी थोड़ा बहुत पानी डाल दें। जैसे ही फरवरी का महीना आएगा फिर ये अपने आप लग जाएंगे, ये आपको ख़रीदने भी नहीं पड़ेंगे। तो ये आप धूप में अगर आप टोकरी जग लगाते हैं तो वहाँ दोनों लगाइए। ये देखिए, इसको रेन लिली बोलते हैं, <coughs> इसको रेन लिली बोलते हैं, इसको नरगिस भी बोलते हैं। इसमें तीन कलर है हमारे पास। अब मैंने ये वाइट वाली उठा रखी है, इसमें येलो भी होता है, पिंक भी होता है। आप अपनी टोकरी या जग में ये लगाओगे तो ये खूब भर जाएगा। और ये अब मई जून जुलाई में बहुत फूल देता है, आपकी टोकरी को भर के रखेगा। आप धूप में लगाइए तो फूल खूब खिलेगा।
ये देखिए, ये जेड प्लांट है, इसको आप सभी जानते हैं। इसको अगर छाया में लगाओगे तो पत्ते छोड़ देगा। ये धूप का पौधा है, सीधी धूप में लगाइए। जेड प्लांट का पौधा आपकी टोकरी या जग को ऐसे भर देगा। इसको एक साल में खाद डालिए, मिट्टी सूखे जब पानी डालिए, कभी भी ख़राब नहीं होगा। अगर आप इसको नया बनाना चाहते हैं, इसका फरवरी मार्च में आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। कटिंग इसकी सितंबर में भी लगा सकते हैं। बारिश या गर्मी में मत लगाना, गल जाती है दोस्तों। जेड प्लांट का पौधा भी लगाइए। ये देखिए दोस्तों, इसको बोलते हैं एरिसन ग्रास। अगर आप इसको छाया में लगाओगे तो इसका कलर बदल जाएगा। अगर आप इसको धूप में लगाओगे तो ये लाल कलर, सुर्ख लाल हो जाएगी। ये दोनों जगह चल जाएगी। छाया में लगाओगे रेड कलर खत्म हो जाएगा। जितना धूप में लगाओगे उतना लाल कलर होगा। और हरे हरे पौधों में एक लाल पौधा आप लगाओगे तो आपके बगीचे की शोभा बढ़ जाएगी। इसको बोलते हैं एरिसन ग्रास। ये भी आप लगाइए, इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं है। इसको भी आप सभी जानते हैं, इसको हर भाई बहन जानता है। इसकी कटिंग लग जाती है आसानी से। अजवाइन का पौधा ये आप लगाइए, आपकी टोकरी या जग को ऐसे भर देगा। ये ना ज़्यादा खाद मांगता ना ज़्यादा पानी मांगता है। ये भी आप लगाइए, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और कभी-कभी जैसे आज हमारा गला ख़राब हो रहा है ना, हम इसकी चाय बनाएंगे एक पत्ता डाल के, तो ये आराम भी करता है। ये हर्बल पौधा है। अजवाइन का पौधा भी लगाइए, ये भी धूप में भी चलेगा, छाया में भी चलेगा, दोनों जगह चलेगा। इसको पानी ज़्यादा डालोगे तो गल जाएगा, खाद ज़्यादा डालोगे तो गल जाएगा। इसको खाद वगैरह की ज़रूरत नहीं है। ये भी आसानी से लगा सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ये धूप का पौधा है। इसका मैं क्या नाम बताऊं, ये हज़ारों नाम से बोलते हैं और आप सभी जानते हैं। एक बार ये पौधा आपने लगा दिया ना, इसमें पर्पल से फूल आएंगे, वाइट भी आता है, कई कलर होते हैं। आप ये, ये छोटी वैरायटी वाला ले रखे है मैंने, इसको आप जगह या टोकरी में लगाओगे तो ये बहुत शानदार फूल देगा, बहुत शानदार फूल देगा। ये कटिंग से भी लगता है और जब फूल आएगा इसमें से बीज गिरता है उससे भी लग जाता है। एक बार आपने ये पौधा लगा लिया ना, ये फिर दोबारा नहीं खरीदना है। और सुबह सुबह बहुत ज़्यादा फूल देता है, तेज़ धूप हो जाती है तो इसके फूल ख़त्म हो जाते हैं। तो ये भी लगाइए आप। और ये देखिए, ये एक सेकुलेंट की तरह है, ये सेकुलेंट की तरह है और जेड प्लांट की तरह है ये। आप अगर टोकरी में लगाओगे धूप में भी चल जाएगा, छाया में भी चल जाएगा। ये इतना लटकता है कि इसकी ऐसे चैन सी ऐसे नीचे गिर जाएगी। ये बहुत शानदार चलता है। तो पक्का आप ये पौधा भी लगाइए, इसको छाया में भी लगा सकते हैं, धूप में भी लगा सकते हैं, दोनों जगह ये पौधा आसानी से चल जाएगा। तो दोस्तों, मैंने जो भी ये पंद्रह बीस प्रकार के पौधे छाया और धूप के मैंने दोनों दिखाए, इन पौधों को आप अपने बगीचे में आसानी से लगा सकते हैं।
धूप वाला धूप में लगाइए, छाया वाला छाया में लगाइए। आपकी बालकनी में अगर आपने टोकरी या जग लगाने की जगह बना रखी तो आप ये पौधा पक्का लगाइए, आपके बगीचे की हरियाली को बरकरार रखेंगे। और ये आप गमलों में भी लगा सकते हैं, वो वहाँ भी चलेंगे, मगर ये ज़्यादातर टोकरियों में लगाते हैं। तो आप इस प्रकार से अपने टोकरी या जग के पौधों की सेवा कर सकते हैं। दोस्तों आप ये दे छाया के छाया वाले लगाना, धूप के धूप वाले लगाना, तो आप इस प्रकार से टोकरी या जग के पौधे लगा सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद।